Hello Everyone, आज हम बात करेंगे कि NABH क्या होता है और NABH क्यों करवाते हैं। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं कि NABH क्या होता है। दोस्तों NABH का फुल फॉर्म होता है National Accreditation Board of Hospitals and Health Care Provider. क्या? National Accreditation Board of Hospitals and Health Care Provider. दोस्तों NABH हमारे QCI का एक पार्ट है, QCI quality control of India. NABH की तरह दोस्तों और भी कई सारे कई सारे accreditation है जो hospitals को करवाने होते हैं अपने लेवल पे। मोस्टली लोग NABH ही करवाते हैं। दोस्तों NABH हमारे गवर्नमेंट ऑफ India के एक संस्था है जो हमारे मेडिकल हेल्थ सेक्टर को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। अगर आपको hospitals को NABH करवाना है तो दोस्तों इसके लिए जो NABH का एक गाइडलाइंस होता है या प्रोटोकॉल होता है दोस्तों उसको फॉलो करना होता है। उस फॉलो के हिसाब से हिसाब से दोस्तों आप अपने Hospital को NABH करवा सकते हो। अगर आपका Hospital NABH हो गया है तो दोस्तों इसमें काफ़ी सारे बेनिफिट मिलता है। लाइक आपके जो पेशेंट्स है उसको भी बेनिफिट मिलता है, लोगों को ट्रस्ट होता है आपके Hospital से, एंड आपके जो पेशेंट्स हैं एंड जो आपके स्टाफ्स हैं एंड Doctor है उसकी भी देख रेख एंड सारी चीज़ें की जाती है, एंड उसके डॉक्यूमेंटेशन को भी देखा जाता है। क्योंकि दोस्तों इसमें सभी का काम डिवाइड हो जाता है, इन सभी का जो सभी लोग हैं वो अपने प्रोटोकॉल के हिसाब से काम करते हैं, जैसा कि NABH के गाइडलाइंस में लिखा होता है। ऐसा नहीं कि दोस्तों NABH के गाइडलाइन के हिसाब से नहीं चलेंगे। सपोज वो NABH के गाइडलाइन के हिसाब से नहीं चलेंगे, जब आपका NABH आएगा, जब आपका एसेसर आएगा, तो दोस्तों उसमें NC लगा के चले जाते हैं कि आपको ये चीज़ ऐसा करना चाहिए था, आपने ऐसा नहीं किया, तो NC लगा के चले जाते हैं, जिसको बोलते हैं नॉन क्लियरेंस। फिर उसको दोस्तों हमें क्लियर करना होता है एंड उसको ठीक करना होता है। अगर आप ठीक नहीं करोगे तो दोस्तों आपको NABH का सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों NABH जो होता है गवर्नमेंट ऑफ India का सर्टिफिकेट होता है, जो हमारा hospitals है कि वो गवर्नमेंट ऑफ India में रजिस्टर हो चुका है। अब मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों कि NABH में जो Biomedical engineer होते हैं उनका काम क्या है। दोस्तों वैसे मैंने वैसे दोस्तों इसमें सभी का काम आपको पहले ही बता दिया था, सबका काम अलग-अलग होता है। लाइक एचआर का काम अलग होता है, एचआर का काम होता है कि आपके पास कितने स्टाफ हैं एंड डॉक्टर्स कितने हैं, जीएनएम वाले कितने, बीएससी नर्सिंग वाले कितने, उनका सारा डॉक्यूमेंट्स रखना होता है। डॉक्टर्स का काम अलग होता है दोस्तों। इसमें कैंटीन वाले जो होते हैं, जो कैंटीन जहाँ पे आप चाय पीते हो या जहाँ से आप पेशेंट के लिए खाना ब्रेकफास्ट लाया जाता है उसका काम अलग होता है, एंड उसमें डाइटिशियन का काम अलग होता है, इसमें ओटीज़ वाले का काम अलग होता है, एंड इसमें जो आपके एच अलग होता है। इसी तरीके से दोस्तों बायोमेडिकल का भी काम इसमें अलग होता है। बायोमेडिकल का ये काम होता है जितनी भी आपकी मशीनें हैं वो प्रॉपर सही ढंग से चल रही नहीं चल रही, उसका ब्रेकडाउन्स कम हो एंड उसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम ना आए। एंड आपको पता होना चाहिए कि मेरे Hospital में कितनी मशीन है, कितनी क्रिटिकल मशीन है, कितनी नॉन क्रिटिकल मशीन है। और आपके पास दोस्तों कैलिब्रेशन सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। कैलिब्रेशन सर्टिफिकेट दोस्तों ये होता है कि किसी कैलिब्रेशन सर्टिफिकेट एक दोस्तों मेजरमेंट सर्टिफिकेट होता है। कोई भी मशीन होती है उसके मेजरमेंट को चेक किया जाता है या उसका पैरामीटर में दोस्तों कोई दिक्कत नहीं आई तो आपको कैलिब्रेशन भी करवाना होता है। आपके पास क्यूए का सर्टिफिकेट रखना होता है, एआरबी का सर्टिफिकेट रखना होता है, आपके पास A M C, C M C, P M S कब हुआ है, सारी डाटा रखनी होती है। क्योंकि जब एसेसर आएंगे तो दोस्तों आपसे सर्टिफिकेट मांग सकते हैं कि मुझे आपके जो रेडिएशन वाले इक्विपमेंट है उसका ए आर बी सर्टिफिकेट दिखाओ तो आपको ए आर बी सर्टिफिकेट दिखाना होगा। या आप उससे पूछ लेंगे कि आपके पास ए आर बी है, मुझे क्यू ए सर्टिफिकेट दिखाओ, तो दोस्तों क्यू ए सर्टिफिकेट दिखाना होगा। आपको कैलिब्रेशन सर्टिफिकेट भी मांग सकते हैं। या आपको लाइक आई सी यू में वेंटिलेटर है उसका पी एम एस रिपोर्ट दिखाओ तो पी एम एस रिपोर्ट भी मांग सकते हैं। Training सर्टिफिकेट भी मांग सकते हैं कि आते हैं कि आप hospitals में अपने डॉक्टर्स को Training देते हो कि नहीं देते, या स्टाफ को Training देते हो कि नहीं देते, आपसे दोस्तों ये भी मांग सकते हैं। आपके पास जो ओटीज़ है दोस्तों, ओटीज़ के भी हेपा फिल्टर की रिपोर्ट मांग सकते हैं। डायलिसिस हो गया, डायलिसिस के भी आउटलेट एंड इनलेट के रिपोर्ट मांग सकते हैं। आपका ऑक्सीजन प्लांट है दोस्तों, उसके भी रिपोर्ट मांग सकते हैं कि आपका A M C C M C में है कि नहीं है, उसकी ऑक्सीजन की प्योरिटी कितनी आ रही है, वैक्यूम की प्योरिटी कितनी आ रही है। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आप Hospital में Biomedical engineer हो तो आपका क्या काम है, आपको क्या क्या करना होता है। तो दोस्तों इसी को हम NABH बोलते हैं और इसी तरीके से बायोमेडिकल को Hospital में काम करना होता है। ठीक है दोस्तों, thank you.